हलो स्टूडेंट्स गुड मॉनिंग मत्चू आई आपकी मैट की क्लास स्टार्ट करते हैं मैट में आपकी एक्सराइज 6 कंप्रीट हो चुकी थी मैंने आपको कहाता है वीजन एक्सराइज हुआ है वो आप रफकॉपी पर सॉल्फ करेंगे अब ही मैंने आपको चैप्टर 7 बीच में लीप करा दिया है वह हम बाद में करेंगे आख हम चैप्टर 8 स्टार्ट करें है चैप्टर 8 की फिरस्ट एक्सराइज 8 ए ठीके यह हमारा मनी केशाप्टर ए तो चलो से स्टार्ट करते हैं Exercise 8A, First question is, Write the following amounts of money in words, यहाँ पर आपको money दी है, इसको आपको words में लिखनी है, जैसे number 1 है 30, rupees, 60, paise, यह आपको money यहाँ पर दी है, तो हम यहसे copy में heading डाली है और इस तरीके से question note किया, अब इसको words में लिखनी है, जैसे हम number names लिखते आते हैं, तो हम कैसे लिखेंगे, rupees 30 and paise 60, ठीके, यह हो गया हमारा word में, एक और देखो, जैसे number 2 दिया यहाँ पर, 82 rupees 4, paise, यहाँ पर हम लिखेंगे, rupees 82 and paise 4, ठीके, तो इस तरीके से मैंने यह 2 ही करें है, question number 1 के, बागी के आप, जो इसमें 6 question है, तो 4 जो हैं, वो आप खुद करेंगे, ठीके, next परते हैं, question number 2 पर, question number 2 है, write the following amount of money in figure, ठीके, वहाँ पर हमें words में लिखना था, यहाँ पर हमें figure में लिखना है, पहला question दिया है, 64 rupees 42 पैसे, देखो, हमने इस तरीके से note कर लिया, 64 rupees 42 पैसे, अब इसको figure में कैसे लिखेंगे, यह होता है, rupees का sign, ठीके, rupees का sign बनाए, जिसे r बनाते हो न, r बनाते हो न, r बनाके, बीच में से इसे cut करा, तो इसको figure में कैसे लिखेंगे, 64.42, ठीके, तो अब इसा figure में अपने आप पढ़ोगे, तो क्या है, 64 rupees 42 पैसे, जो पहले लेकी जाते हैं, वो होते हैं, rupees, यह होते हैं, पैसे, number 2 देखो, 74 rupees 9 पैसे, यह दिया है, र रुपीज का sign मेंनाएंगे, 74 rupees, 9 पैसे है only, 9 है single number, तो 9 हमारा once की place पाएगा, तो यह आज दाएगा, 0, ठीके, 9 पैसे, अब देखो, number तरी पर दिया है, 28 rupees, तो only rupees का sign लगा के 28 लिख देंगे, क्योंकि यहाँ पर पैसे,